जिला परिशद के चेर्मेन कप्तान बिर्धाना ने गनतंतर दिवस के पावन आउसर पर बादली बे आयोजित उपमंडल स्तरिय समहरों में रास्ट्रिय धवज फेहराया प्रेड की सलामी ली सवतंतरता सेनानियों की विरंगनाओं, सोरिय पदक विजेताओं, युद विरंगनाओं और उतकरस्ट कारिय करने वालों को सम्मानित किया जिला परिशद चेर्मेन ने गणतंतर दिवस के पावन परो की देश परदेश वासियों को बधाई देते हुए कहा कि अंगनित बलिदानियों की सहादत की बदौलत हमें गणतंतर दिवस मनाने का ये गोरो सालिय उसर प्राप्त हुआ है उन्होंने अपने सम्बोधन में देश परदेश की भूदपूरो विकास यात्रा समरेस्ता सामाजिक वे सांस्कृतिक उठ्धान का उलेखे किया उन्होंने कहा कि पूर्व करशी मंत्रियों परकास धंखड के परियासों से हर्याना सरकार ने बादली को उपमंडल का दर्जा दिया और इसी की बदोलत बादली में राजकी स्तर पर रास्ट्रिय परो धूम धाम से मनाया जा रहा है कप्तान बिर्धाना ने कहा कि हमारी सरकार ने बादली छेतर में विकास को गती देने के लिए बादली को उपमंडल तहसील ब्लाक वेमाचरोली को ब्लाक का दर्जा दिया अधूरे के MP एक्सप्रेस वे का निर्मान कारिय पूरा करवाया कुलाना में महिला कॉलेज खुलवाया, मुनीमपुर में फूल एवं बीज उतकरस्ता के अंदर स्थापित करवाया और बाडशा में NCIMS खुलवाया उन्होंने कहा कि के MP के साथ दोहरी रेल लाइन निर्मान कारिय जोरों से चल रहा है जल्द ही बादली में रेल की सीटी भी बजेगी बादली रेल वेस्टेशन से बैठ कर देश भर में रेल की यत्रा करते हुए पहुँच जाएंगे बिर्धाना ने कहा कि सन 1950 में आज ही के दिन हमारा सविधान लागू हुआ था इसी सविधान के करण हम सभी को समान न्याय समानता का अधिकार मिला गंततर दिवस समारों में स्कूली विदैर्थियों वे महाविदैले के छातर छात्राओं ने बढ़ चड़ कर भाग लिया विबिन संस्कृतिक कर्मों की मनमोक प्रस्तुतियों वे जाकियों ने सुंदर समा बांद दिया उपस्तित जनों ने तालिया बजा करके उनका होसला वर्दन किया साथ ही चेतर में अभूतपूरों परदर्शन करने वाले विसिष्ट जनों को सम्मानित किया गया समाचार कैरी के विरिष्ट पतरकार सुनिल कुमार को उनकी उतकरस्त जेवाओं के लिए प्रसस्ती पतर परदान किया गया साथ ही समाज सेवावे समाज के हित में कारिये करने वाले गणमान्य जनों को मुखे अती थी SDM महोदय, DSP महोदय, तैसिलदार सहीत गणमान्य जनों ने प्रसस्ती पतर परदान कर समानित किया मुखे अती थी कप्तान बिर्धाना ने सरकारी वे गैर सरकारी छेत्रों में उतकरस्ट कारिये करने वाले नागरी को खिलाडियों, अधिकारियों में करमचारियों को समानित किया में जाति हम हंनों हिंस्ट कुछ घंजर्च को बने काशक्रास कर्कारा कर्मचार देब लिकान में स्कषे देख समिधार में यह चैर्मन गशक आपक्तारै कायक लिएके सबसे पहले सब्सक्तान को सुभाइए जिए जन्यवाद सुन्जय क्यारी को भाई और आपके सब इमीवोरों को मेरी तरफ से देशवासियों को परदेशवासियों को 75 गंतंतर देवस के महार देख बढ़ाई देता हूं के और यह गंतंतर देवसे 24 जन्रTrziτεट को जो हमारा सेविधहान लागू हूँ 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 हे बना के त्यार हूँ हूँ उसके बाद 26 जन्रTrzialer κιशvision 50 को जोब्र लागू हूँ उसे अमसर वाद करते हैं कि गंतंतर देश की गंतंतर देश हमारा हूँ हूँ और इस गंटनतरता के लिए हमारे लाकों संतरता सेनानियों ने अपनी कुर्बानी भी दी है और उसे कुर्बानी की बदुलत आदम खुली हवा में सास ले रहे हैं और आज एका जो माहूल है जिस तरह मानिये मोदी जी का जो नितर तो आज हमें स्वभग्य सालीहा माने मिला कि ने केवले देश के अंदर विदेशों के अंदर दुबारा से ही देश की संपर्बूता को स्ताथित करने के लिए हमेश्चा से ही मोदी जी अगरसर रहे हैं और वो काम छोटे-छोटे कामों से सरुवात करके मोदी जी ने वो काम बड़े मुकाम तक लेके गए हैं जहां आज पूरे वर्ड के अंदर हिंदुस्तान की चाप है आज संसार अभारत की तरह देख रहा है कि संसार के हर एक देश को यह पता लग चुका है कि अगर बारत के लेगर उनकी तरक्य संभव है तो इसलिए आज का जो हमें महोल जो मोदी जी ने दिया है आपका अभी संकल्ब से प्रिणाम जो संकल्ब मानिये परदानमंत्री द्रेंद्र मोदी जी ने लिया कि तो जार संतारीस से पहले हम दिप्सित देश बना के अपने देश को आगे देखे दाएं उसके प्रिणाम के लिए हम सब अगर्सर हैं और दोजार संतारीस से पहले का मुकाम है उस मुकाम को हासिल भी करेंगे क्योंकि जी तरह का अतीत में मन्य परदानमंत्री जी ने जो देश के सरवंगी ने विकास के लिए चाहे हो महिलाओं के उत्ठान के के अंदर जो आयोजन मानिय मोदी जी ने किया एक मात्र सोच यही थी कि जब तक गरामीन सबाज के लोगों की समस्याओं का निवार नहीं होगा तब तक भी चित भारत की जो कलपना है वो अदोई रहे हैं तो इसलिए हम सरवात करें जो अन्तोदे के जो यजना है मानिय द प्रदेश के मानिय मुक्हमझ्तरी जो सोच थी परिवार 957 के मादब से बहुत सी ऐसी हमारी सकी में अर्याना परदेश की है जो पूरे देश के अंदर लाजम होने जा ही है तो सही मालेमा जो आज गरीब आदमी की जो विकास की लिए जो सरकार जो एक सोच लोग रखते है और अतीत में एक मुहारा बनके ये रह जाता था कि गरीब आदमी की सरकार है लेकिन तो मैं बदाई भी देता हूं हमारे चिर्ट नेतरतों को भी और जनता को भी बदाई देता हूं पूरा देस आज राम में है और राम हमारे एक सब्सक्राइब और सोत्म है राम ने जो हमें जो रास्ता दिखाया जो मारख दिखाया है सच्चाई का रास्ता उस सच्चाई के रास्ते पाज देश अगर सर है और सच्चाई के रास्ते पर चल चुका है तो अब यह राम राज्य की सुरुआत है और इस राम राज्य के सुरुआत में मोदी जी की भी यह सोच है कि हर आदमी को उसका फायदा मिले जीवन का उसका अ करें आप लोग उने देखा हुआ शैकड़ो देसों ने हमारे राम मंदर के प्राण परतिस्ता के उद्गाटन समारों को लाइव देखने का काम किया तो यह हमारे लिए एक सो बागे की बात है कि हम दुनिया को नया लास्ता दिखाने जा रहे हैं बादली के दिरपाल पुलि कि यह समय बार बार नहीं आता है जीवन में जो एक बरी समय दीर चुका है वह वाकसी नहीं आता जवाणी एक बार इच चीजी की है कि हम आपने अच्छे संस्कारों को घ्रैण करते वे अपने सरीर का भी ध्यान रखें और उसे सरीर के साथ साथ में समाज गूम नया आइना भी दिखाने का काम करें उसकी सरुवात हम सब ने करके मिलके करनी पड़ेगी और उसके लिए सबसे जुरूर है कि पहले अपना सरीर मजबूत रखें अपने सरीर को नसों से गुकर्थि और लोग इन गलत परवर्तियों के अंदर जैसे गुंडागर्दी की परवर्ती है तो आपके बादली हमारे चेतर में आसपास में आच्छी डवल्मेंट जो चल रही है तो उसका अमारे युवा कहीं गलत रास्ते पर ना बटक जाएं दसे की तरफ ना रहें इस तरह के मैं कि जो समय है कुछ समय करें और अपनी जो एनर्जी है उसको अच्छे तरीके पर लगाने है ताकि आपने साथ साथ देश का विकास करें कि गंटन्चर दियों से सुवसर पर कप्तान भी डालाजी ने युवा को संदेश दिया है नशे से दूर रहें और साथ ही में राम मंदिर के लिए भी उनने कहा है कि जाड़ा से जाड़ा लोग सरातन धरम से तुरने का काम करें